हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका टारगेट ugc net academy पर। दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो है वो है Kirkpatrick model के बारे में। दोस्तों ये मॉडल बहुत ही इंपॉर्टेंट है ugc net paper 1 के लिए as well as HRM paper 2 के लिए। तो दोस्तों ये मॉडल बहुत ही छोटा सा मॉडल है, इसको आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है क्योंकि इस बार ugc net exam में पेपर 2 में यानी कि HR and labour law में यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने मॉडल को। दोस्तों ये मॉडल जो दिया था वो दिया था donald kirkpatrick ने 1950s के टाइम पे। इस मॉडल का जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि ट्रेनिंग प्रोग्राम्स का इवेल्युएशन करना और स्टूडेंट या फिर जो ट्रेनीज हैं उनको लेसन या क्लास दिए जाने के बाद उनके इफ़ेक्ट्स का इवेल्युएशन करना, यानी कि जो भी उनको ट्रेनिंग दी गई है या क्लास में कुछ लेक्चर दिया गया है तो बच्चों को मतलब स्टूडेंट्स को या फिर ट्रेनीज़ को कितना समझ में आया उसका इवेल्युएशन करना ही इस मॉडल का मेन ऑब्जेक्टिव है। ये model teaching as well as business में इक्वली इंपॉर्टेंस रखता है। Kirkpatrick model training और लर्निंग प्रोग्राम्स के रिजल्ट्स के इवेल्युएशन का एक ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड मेथड है। ये फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों प्रकार की ट्रेनिंग मेथड का असेसमेंट करता है और उन्हें जो भी इसके 4 लेवल्स हैं उनके क्राइटेरिया के अगेंस्ट रेट करता है। यानी कि इसके 4 लेवल्स कौन से हैं? रिएक्शन, लर्निंग, बिहेवियर और रिजल्ट। इन चारों लेवल्स के बेसिस पे ये अपना इवेल्युएशन करता है। दोस्तों हमारा सबसे पहला लेवल है वो है रिएक्शन, यानी कि जब बच्चों को, स्टूडेंट्स को पढ़ाया पढ़ाया गया या फिर ट्रेनिंग दी गई, जो भी वहाँ पे ट्रेनीज हैं उनको, तो उनका रिएक्शन कैसा था, कितना वो फेवरेबल था उनके लिए, कितना एंगेजिंग था और जो भी जॉब है जिससे रिलेटेड उनको ट्रेनिंग दी जा रही है वो कितनी रेलिवेंट है उनके लिए। तो ये चीज़ इस, इस लेवल पे हम रिएक्शन देखते हैं। This level is most commonly assessed by an after training survey, यानी कि जो ट्रेनिंग दी गई उसके बाद हम उसका सर्वे करते हैं। जो भी स्टूडेंट है या जो ट्रेनीज हैं उनका एक्सपीरियंस को हम रेट करते हैं। लेवल 1 के दो क्रूशियल कंपोनेंट है, यानी कि लर्नर और ट्रेनर। लर्नर जो लर्न कर रहा है, जो ट्रेनिंग ले रहा है, और ट्रेनर जो कि ट्रेनिंग दे रहा है। दूसरा लेवल है दोस्तों लर्निंग। लर्निंग में क्या है कि जो भी हमने ट्रेन, जो भी ट्रेनर ने हमें ट्रेनिंग दी उसको हमने कितना लर्न किया, यानी कि नॉलेज, स्किल्स, एटीट्यूड, कॉन्फिडेंस और कमिटमेंट, ये सारी चीज़ें हमें कैसे मिलती हैं जब हम ट्रेनिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। लर्निंग को दोस्तों हम दो तरीके से इवेलुएट कर सकते हैं, फॉर्मल तरीके से और इनफॉर्मल। फॉर्मल का मतलब है कि किसी एक डिज़ाइन को, एक स्टेप को फॉलो करके जो हम इवेल्युएशन करेंगे। जैसे कि हमारा कोई फॉर्म है, कोई पहले से डिसाइडेड कोई असेसमेंट फॉर्म है या कोई हमारा एग्ज़ाम है, उसके थ्रू हम उसको इवेलुएट करेंगे। इनफॉर्मल में क्या है कि हम फेस टू फेस बात कर सकते हैं, हम इनफॉर्मली बातचीत करके हम इवेल्युएशन कर सकते हैं। यानी कि फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों तरीके से हम लर्निंग का इवेल्युएशन करते हैं। इसमें हम प्री लर्निंग करते हैं और पोस्ट लर्निंग असेसमेंट करते हैं। प्री लर्निंग जो कि हम ट्रेनिंग देने से पहले या फिर पढ़ाने से पहले हम उसका एवेल्युएशन करेंगे कि बच्चों को कितना आता है या फिर जो ट्रेनीज़ हैं उनको कितना किसी स्किल्स के बारे में पता है, और उसके बाद ट्रेनिंग देने के बाद पोस्ट लर्निंग असेसमेंट करते हैं। असेसमेंट के लिए दोस्तों हम एग्ज़ाम कंडक्ट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट उनका इंटरव्यू भी ले सकते हैं। दोस्तों हमारा तीसरा लेवल जो है वो है बिहेवियर। दोस्तों बिहेवियर में क्या देखते हैं हम कि जो भी ट्रेनीज़ ने जो भी ट्रेनिंग ली है वो उसको कितना अप्लाई कर रहे हैं जब वो बैक ऑन द जॉब, यानी कि जब वो अपनी जॉब पे वापस आए तो उन्होंने जो ट्रेनिंग ली, जो उन्होंने सीखा, उसको कितना अप्लाई किया। तो Kirkpatrick मॉडल का जो सबसे इम्पॉर्टेंट लेवल है वो यही है, चेंज बिहेवियर, यानी कि जो कि ये मेज़र करता है कि जो भी पार्टिसिपेंट थे वो उन्होंने कितना सीखा और उन्होंने जो सीखा है उसको कितना अप्लाई कर रहे हैं। दोस्तों असेसमेंट ऑफ बिहेवियरल चेंजेस का जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस है वो ये है, उससे हम ये समझ सकते हैं कि जो भी स्किल्स हमने प्रोवाइड की ट्रेनिंग में या फिर जो हमने बच्चों को पढ़ाया हमने क्लास में, उसको वो कितना अप्लाई कर रहे हैं, कितना वो उसको प्रैक्टिकली कितना यूज़ कर रहे हैं। दोस्तों बिहेवियरल चेंज को असेसमेंट करने का एक इम्पॉर्टेंस ये भी है कि जो भी वहाँ पे इश्यूज़ हैं उनको भी हम डायग्नोज कर सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो भी हमें खुल के सामने आ जाती हैं। दोस्तों हमारा जो फोर्थ लेवल है वो है रिज़ल्ट, यानी कि जब थ्री लेवल्स को पार करके जब हम रिज़ल्ट पे पहुँचते हैं, मान लीजिए हमने किसी एम्प्लॉय को ट्रेनिंग दी, उसका रिएक्शन देखने के बाद उसने लर्न कितना किया, लर्निंग के बाद उसके बिहेवियर, बिहेवियर में क्या चेंज आया और उसके बाद हमें रिज़ल्ट क्या मिला, यानी कि ये पूरा प्रोसेस है एक ऑर्गेनाइजेशन का या फिर किसी क्लासरूम का, जो कि एक स्टेप बाय स्टेप फॉलो होता है। सपोज़ किसी टीचर ने किसी बच्चों को पढ़ाया, किसी क्लासरूम को पढ़ाया, वहाँ के बच्चे इंगेज भी थे, उन्होंने लर्निंग भी की और उन्होंने अपने बिहेवियर में चेंज भी लाया, यानी कि उन्होंने जो एग्ज़ाम दिया उसमें उनका रिज़ल्ट जो आया वो पुअर था। तो हम क्या मेज़र करेंगे, हम ये देखेंगे कि शायद हमारी जो ट्रेनिंग मॉडल है या फिर जो हमारा टीचिंग मॉडल है वो इफ़ेक्टिव नहीं था, यानी कि जो भी उसमें गड़बड़ है उसको हम अच्छे से सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो इसलिए हम इस मॉडल का यूज़ करते हैं। ये हम ऑर्गेनाइजेशन में भी अप्लाई कर सकते हैं और किसी क्लासरूम में भी अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों Kirkpatrick Model के थ्रू जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो भी गोल्स हैं, उनको हम क्लियरली डिफाइन कर सकते हैं, अपने रिजल्ट्स को मेज़र कर सकते हैं और जो भी हमारे एरियाज़ हैं जिनको हमें नोटिफाई करना है, जहाँ पे हमें चेंज लाना है, उनको भी हम आइडेंटिफाई करके उनमें चेंज ला सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा Kirkpatrick Model, 4 लेवल्स पे है और इसमें कोई ज़्यादा है नहीं। दोस्तों ये क्वेश्चन आया था हमारा अभी 2021 में, इसको हम देख लेते हैं। Arrange the 4 levels of training evaluation from the first to the last as given by Kirkpatrick model. हमारा फर्स्ट ऑप्शन है रिएक्शन, सेकंड ऑप्शन है रिजल्ट, थर्ड ऑप्शन है जॉब बिहेवियर और फोर्थ ऑप्शन है लर्निंग। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको सीक्वेंस में लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा Kirkpatrick Model. अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you so much guys.